तो आज हम बात करेंगे हीट और thermodynamics के JEE 2024 के सारे PYQs के बारे में। हर साल आपको इससे दो तीन क्वेश्चन दिखे जाएंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका चैप्टर होता है। सबसे पहले आपको दिया हुआ है कि ए से बी आपका दोस्तों आपका वर्क डन निकालना है मोनो एटॉमिक गैस के लिए। तो आप जानते हैं क्या होता है, पीवी की पावर गामा आपका कांस्टेंट होता है, पी तो पीवी की पावर गामा आपका कांस्टेंट हो, होता है एडियाबैटिक प्रोसेस में। यहाँ पर पीवी क्यूब आपका कांस्टेंट दिया है, यानी कि गामा कंपेयर करके आप निकाल सकते हैं, थ्री आपका हो गया है। तो यहाँ से दोस्तों आप वर्क डन निकाल सकते हैं कैसे, N R delta T upon gamma minus one. तो एन तो आपका एक मोल है, आर आप लिख सकते हैं eight point three one four into delta T आपका कितना है, थ्री हंड्रेड थर्टी से थ्री हंड्रेड, तो ये आपका थर्टी का है अपॉन गामा माइनस वन, तो ये आपका थ्री माइनस टू, तो ये दोस्तों fifteen into eight point three something, तो ये वन ट्वेंटी फाइव आपका आंसर हो जाएगा। तो इसको आप ऐसे निकाल सकते हैं और एक इंटीग्रेशन वाला मेथड भी आप कर सकते हैं। इसके बाद अगला आपको दिया हुआ है कि minus seventy eight degree Celsius आपका टेम्परेचर ऑफ गैस है और एवरेज ट्रांजिशनल काइनेटिक एनर्जी उसकी के है। आपको बताने कि वो टेम्परेचर जब ये आपकी टू के हो जाती है। तो काइनेटिक एनर्जी दोस्तों होती क्या है, मॉलिक्यूल की F by two K T होती है, F by two K T होती है, तो यानी कि kinetic energy directly proportional to आपकी टेम्परेचर होती है। तो पहले टेम्परेचर क्या है, माइनस सेवेंटी एट, लेकिन, लेकिन हमको कैल्विन में बनाना है, तो टू सेवेंटी थ्री ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, वन नाइन्टी फाइव आपका हो जाएगा ये। और हमको दोस्तों अगर टू के बनाना है तो हमको वन नाइन्टी फाइव का डबल करना पड़ेगा, यानी कि थ्री नाइन्टी या हमको दोस्तों करना पड़ेगा केल्विन। तो थ्री नाइन्टी में से अब मेरे को सेल्सियस में ले जाना है तो टू सेवेंटी थ्री माइनस करना पड़ेगा, तो ये वन वन सेवन आपको दोस्तों आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला आपको दिया हुआ है वॉल्यूम दोस्तों आपका चेंज किया है फाइव लीटर से four litre, the ratio of initial pressure से फाइनल प्रेशर आपको बताना है। तो आप जानते हैं पीवी की पावर गामा आपका कांस्टेंट होता है एडियाबैटिक प्रोसेस में, तो पी वन we one की पावर गामा आपका है पी टू we to की पावर गामा। तो यहाँ से आप देखें तो इनिशियल बाई फाइनल आपको बताना है, तो P one by P two आपका दोस्तों हो जाएगा V two by V one की पावर गामा। फाइनल आपका कितना है, फोर पर आप ले गए हैं, अब अपॉन इनिशियल आपका फाइव था, गामा आपका कितना है वन पॉइंट फाइव है, थ्री बाई टू है, तो फोर बाई फाइव की power three by two, four by five की पावर थ्री बाई टू, तो यानी मैं फोर को टू का स्क्वायर लिख सकता हूँ, टू का square three by two upon five की पावर थ्री बाई टू यानी कि फाइव रूट फाइव, तो ये दोस्तों आपका eight by five root five आपका आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला आपको दोस्तों दिया हुआ है कि एक सैंपल है वन मोल गैस का टेम्परेचर टी पे, उसको एडियाबैटिकली आपने एक्सपांड किया है, वॉल्यूम उसका डबल हो गया। अगर आपको गामा थ्री बाई टू दिया हुआ तो वर्क डन आपका क्या होगा, तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो वर्क डन आपका होता क्या है एडियाबैटिक में, N R delta T upon gamma minus one. तो मेरे पास एन है, एक मोल आर है, गामा माइनस वन है, और यहाँ पर दोस्तों मेरे को सिर्फ डेल्टा टी मेरे को ढूंढना है। तो ये तो आप निकाल सकते हैं। पीवी की पावर गामा आपका दोस्तों होता है कांस्टेंट, तो यानी कि पी को मैं क्या लिख सकता हूँ, P V equal to N R T आप जानते हैं।
P V equal to N R T आप जानते हैं, तो पी को मैं N R T by V लिख सकता हूँ क्योंकि मेरे को यहाँ पर टेम्परेचर की बात करनी है। तो टी बाई वी, तो ये वी की पावर गामा माइनस वन हो जाएगी क्योंकि नीचे भी एक वी है, ये आपका कांस्टेंट आएगा। तो या यानी कि फाइनल टेम्परेचर के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, टी वन वी वन की power gamma minus one is equal to T two V two की पावर गामा माइनस वन। तो T two by T one आपका आ जाएगा V one by V two की पावर गामा माइनस वन, तो V one by V two की पावर गामा माइनस वन, तो यानी कि V one by V two की power gamma three by two minus one, one by two. तो ये वी वन आपका कितना है, वी वन तो आपका वी है, बाद में आप, आपने उसको डबल किया है तो बाद में आपका टू वी हो गया। तो वी अपॉन टू वी की पावर वन बाई टू यानी कि वन अपॉन टू की power one by two, one upon two की पावर वन बाई टू यानी कि वन अपॉन रूट टू। ये आपका आया T final by T initial, तो टी इन तो टी फाइनल आपका आ गया टी बाई रूट टू। तो अब आपको कुछ नहीं करना, N R delta T upon gamma minus one कर लेना है। एक मोल है तो आप लिख सकते हैं आर, उसके बाद डेल्टा टी आपका T by root two minus T upon gamma minus one आपका कितना है वन बाई टू। तो इसको आप कर लेंगे तो ये दोस्तों आपका आ जाएगा आर टी, यहाँ से मैं इसको कॉमन ले लूँगा तो one minus root two upon ये root two upon one by two है, तो ये रूट टू टाइम्स यहाँ से कैंसिल हो जाएगा और ये मेरा आ जाएगा root two R T one minus root two. और यहाँ पे एक माइनस रहता है आप जब करते हैं physics में, तो ये यहाँ से दोस्तों ये आपका रूट टू माइनस वन हो जाएगा, root two R T root two minus one, क्योंकि आपका ये नेगेटिव हो जाएगा इसका वन माइनस रूट टू का। तो ये दोस्तों रूट टू आप अंदर में भेज सकता हूँ, तो R T two minus root two. सिर्फ आपको N R delta T upon gamma minus one करना था, तो इसलिए आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला आपको दोस्तों दिया हुआ है कि वर्क आपने इतना किया है आइसोबारिक एक्सपांसन में और डाया एटॉमिक गैस आपको इतना दिया हुआ है, तो heat given to the gas कितना होगी। तो ये आप दोस्तों डायरेक्ट निकाल सकते हैं, इसको आप डिराइव भी कर सकते हैं first law of thermodynamics Q equal to work done plus delta U से। क्या होता है, क्यू जो है आइसोबारिक और एडियाबैटिक अगर आपको मिक्स करके देखें तो gamma upon gamma minus one into work आपका होता है क्यू। इसको आप डिराइव भी कर सकते हैं, तो gamma one point four upon gamma minus one point four into Q hundred, तो ये तो आपका कैंसिल हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो ये ट्वेंटी फाइव इंटू फोर्टीन, ये दोस्तों आपका लगभग two fifty plus hundred three fifty आपका आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला आपको दिया हुआ है the mean free path of a gas molecules is inversely proportional to the square of molecular diameter. ये दोस्तों आपका सही बात है। मीन फ्री पाथ जो होता है आपका क्या होता है, one upon two pi N D square आपका ये होता है। तो ये inversely proportional to square of molecular diameter होता है, सही बात है। इसके बाद अगला है average kinetic energy of gas is directly proportional to absolute temperature. ये भी दोस्तों सही बात है। Kinetic energy of gas molecule, एक मॉलिक्यूल की मैं बात करूँ तो क्या होती है, F by two Boltzmann constant into T, तो ये directly proportional to absolute temperature यानी कि टेम्परेचर इन केल्विन पर होती है। इसके बाद दिया हुआ है a mixture of one mole of monoatomic gas and one, one mole of diatomic gas rigid आपको दिया हुआ है kept at room temperature 27 degree Celsius, the ratio of specific heat of gases at constant volume. तो specific heat of gases at constant volume का मतलब सीवी का आप, आपसे रेशियो पूछा है। सीवी क्या होता है आपका F by two R T होता है, F by two R T होता है और degree of freedom का आपको रेशियो बताना है। तो C V one by C V two, बाकी सब तो दोनों के लिए सेम है, F one by F two हो जाएगा। तो आपको मोनो एटॉमिक गैस के लिए बताना है, तो मोनो एटॉमिक गैस के लिए एफ की वैल्यू आपकी degree of freedom की वैल्यू 3 होती है और रिजिड डाई एटॉमिक गैस के लिए आपकी दोस्तों 5 होती है। तो थ्री बाई फाइव आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, पॉली एटॉमिक के लिए 6 होती है। इसके बाद अगला आपको दोस्तों दिया हुआ है कि पीवी कर्व आपको दिया हुआ है, तो इसके बाद कुछ आपका हो रहा है तो आपको ये बताना है। तो यहाँ पर आप देखें तो ये आप आइसोथर्मल ये कर्व है, यानी कि टी ए जो है टी बी के बराबर है, और यहाँ से अगर मैं दोस्तों बात करूँ तो टी डी आपका दोस्तों टी सी के बराबर है। और इसके बाद दोस्तों ये एडियाबैटिक कर्व आपका ये है, एडियाबैटिक कर्व आपको ये देखने को मिल रहा है, तो अब आप यहाँ से देख भी सकते हैं, नहीं यहाँ पे किया नहीं तो हमें खुद ही करना पड़ेगा। तो ए से बी आपका ये जा रहा है और बी से सी जो आपका ज़्यादा गिर रहा है वो आपका यहाँ है। तो अब ये आपका दोस्तों टी बी है, यहाँ पर आपका दोस्तों टी सी है, यहाँ पे आपका टी ए है, यहाँ पे टी बी है और दोस्तों टी बी आपके टी ए के बराबर है और टी डी आपका टी सी के बराबर है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे तो हमको क्या ऑप्शन दिया हुआ है, वी के टर्म्स में दिया हुआ है, तो ठीक है हम कर लेते हैं। तो यहाँ पे टी ए है और ये टी बी के बराबर है और यहाँ पर ये टी डी है, ये आपका टी सी के बराबर है। तो यहाँ से आपका ये कर्व होगा, ये दोस्तों आपका एडियाबैटिक है। तो आप जानते हैं टी वी की पावर गामा माइनस वन आपकी कांस्टेंट होती है, हमने अभी निकाला था। तो टी ए वी ए की पावर गामा माइनस वन आएगी यहाँ से क्या, टी डी वी डी की पावर गामा माइनस वन, ये आपका आएगा। और यहाँ से इस कर्व की अगर मैं बात करूँ तो ये भी तो एडियाबैटिक है, तो टी बी वी बी की पावर गामा माइनस वन आएगी आपकी टी सी और टी सी वी सी की पावर गामा माइनस वन। लेकिन आप देखें तो ये टी ए के बराबर है आपका टी बी और यहाँ पर आपका टी डी टी सी के बराबर है, यानी कि लगभग ये आपका इक्वल ही आपका आ जा रहा है। तो V A by V D आपका V B by V C आपका हो जाएगा, तो इसका ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला आपको दिया हुआ है स्पेसिफिक हीट का आपको दोस्तों डायमेंशन बताना है। तो स्पेसिफिक हीट आपका होता क्या है, Q equal to M C delta T होता है। तो स्पेसिफिक हीट सी का आप कैसे निकालेंगे, Q by M delta T. तो क्यू का क्या होता है, M L square T minus two होता है अपॉन एम, और डेल्टा टी का हो जाएगा के, के माइनस वन हो जाएगा। तो L square T minus two K minus one सही बात है।
इसके बाद डायमेंशन ऑफ गैस कांस्टेंट आपको ये दिया हुआ है, तो क्या होता है P V is equal to N R T, N तो नंबर ऑफ मोल है तो आर का डायमेंशन होगा P V by T. P V आपका क्या होता है, वर्क होता है, तो उसका M L square T minus two में लिख सकता हूँ क्योंकि work is a form of energy upon T K, तो M L square T minus two K minus one, तो यहाँ पर टी माइनस टू आना चाहिए। तो स्टेटमेंट टू आपका फॉल्स है, स्टेटमेंट वन ट्रू है। इसके बाद अगला आपको दिया हुआ है energy of ten non rigid diatomic molecules at temperature T. तो नॉन रिजिड की बात अगर मैं करूँ तो नॉन रिजिड में दोस्तों क्या होता है, नॉर्मल तो इसमें दोस्तों फाइव होता है degree of freedom, लेकिन इसमें वाइब्रेशनल मोड ज़्यादा बढ़ जाते हैं क्योंकि नॉन रिजिड है। तो यहाँ पर डाई एटॉमिक के लिए इसका सेवन आपका आ जाता है degree of freedom. तो यहाँ पर एनर्जी आप कैसे निकालते हैं, तो डेल्टा यू आपका होता है N C V delta T, जो आपका जो internal energy होता है। तो एन सी वी आपका क्या होता है, F by two R T होता है, तो इसके लिए एफ का कितना है, सेवन है, तो seven by two R T, R दोस्तों ये टी, और यहाँ पर एन आपको कितना दिया हुआ है, दस मोल दिया हुआ है, तो ten into seven by two R T, तो यानी कि थर्टी फाइव आर टी, ये दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला आपको दोस्तों दिया हुआ है a total of forty eight joule heat is given to one mole of helium kept in a cylinder, the temperature of helium increases by two degree Celsius, the work done आपको बताना है। तो यहाँ पर क्यू आपने दोस्तों दिया हुआ है forty eight degree, forty eight joule आपको दोस्तों आपने दिया है उसको हीट। और दोस्तों आप डेल्टा यू निकाल सकते हैं क्योंकि हमको ये दिया हुआ है कि वन मोल है तो हम N C V delta T करके निकाल सकते हैं। तो एक मोल है, सी वी हीलियम के लिए हम निकालेंगे तो F by two R T करेंगे, तो F by two R T करेंगे तो हीलियम तो आपका मोल एटॉमिक है तो थ्री, उसके लिए एफ होगा थ्री बाई टू, आर आपका एट पॉइंट थ्री और ये आर, और हम टी करेंगे तो F by two R T ये दोस्तों आपका हो जाएगा। तो हम इसको अभी वो ले लेते हैं तीन सौ डिग्री केल्विन, उसके बाद ले लेते हैं, तो F, F by two R आपका होता है वो सी वी, तो three by two into eight point three, उसके बाद डेल्टा टी हम करेंगे तो डेल्टा टी आपका क्या है टू है, तो यहाँ से ये कैंसिल होने के बाद कितना आ जा रहा है, ये ट्वेंटी फोर पॉइंट नाइन आपका आ जा रहा है डेल्टा यू। और क्यू होता है work done plus delta U, Q होता है आपका work done plus delta U, तो ये है आपका फोर्टी एट और ये है आपका ट्वेंटी फोर पॉइंट नाइन। तो यहाँ से आप दोस्तों माइनस कर लेंगे तो forty eight minus twenty four point nine ये आपका कितना आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री पॉइंट वन आपका आंसर हो जाएगा। आपको क्या करना है, डेल्टा यू और क्यू निकाल लेना है। इसके बाद स्पेसिफिक हीट आपको बताना है, P V square equal to R T आपको जो दोस्तों दिया हुआ है, तो ये तो आप दोस्तों डिफ्रेंशिएशन करके निकालते हैं, हमने किया भी हुआ है एक वीडियो में। लेकिन इसके लिए आपकी क्या ट्रिक होती है, पी वी की पावर एन अगर दोस्तों आपका कांस्टेंट है तो नॉर्मली क्या होता है, C P minus C V आपका आर होता है, तो सी पी आपका दोस्तों सी वी प्लस आर होता है मेयर्स रिलेशन से। लेकिन अगर दोस्तों पी वी की पावर एन आपकी कांस्टेंट दी हुई है तो इस एन को आपको यहाँ पर रख देना होता है वी के साथ, तो आपको इसको दोस्तों डिफ्रेंशिएट करके रख देना होता है, तो ये वी स्क्वायर का differentiation R by two V हो जाएगा, तो इसलिए आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एक फॉर्मल तरीका भी है, पी वी स्क्वायर अगर आपको दोस्तों आर टी दिया हुआ है तो इसको आप सबसे पहले टी के रिस्पेक्ट में आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो पी आपका बाहर आ जाएगा, और आपने किसी और चीज़ के रिस्पेक्ट में किया है, वी के रिस्पेक्ट में नहीं किया, तो वो टू वी डी वी हो जाएगा, यहाँ पर वी स्क्वायर डी पी हो जाएगा। पी अगर आपका कांस्टेंट है तो डी पी जीरो हो जाएगा, तो पी डी वी यानी कि वर्क आपका R D T upon two D V हो जाएगा। एन आपका वन है तो एन आपको वन रख देंगे, और आप जानते हैं जो आपकी क्यू होता है work done plus delta U होता है, तो यहाँ से क्यू को आप C P delta T C V delta T और पी डी वी रखेंगे तो यहाँ से आप दोनों C P equal to C V plus R by two V आ जाएगा। इसके बाद अगला दोस्तों आपको दिया हुआ है कि हीलियम और ऑक्सीजन है, रूट मीन स्क्वायर का आपको रूट मीन स्क्वायर आपकी जो स्पीड है उसको दोस्तों आपको बतानी है। तो वी आर एम एस आपकी क्या होती है, ये होती है under root three R T by M, ये होती है under root three R T by M. तो ये दोस्तों आपकी अंडर रूट एम पे दोस्तों ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। तो जो आपका दोस्तों हीलियम का और ऑक्सीजन का रेशियो आएगा वो इन दोनों के मासेस के रेशियो का अंडर रूट होगा। एम ही आपका हीलियम का होगा, तो ऑक्सीजन का कितना होता है थर्टी टू, हीलियम का आपका होता है कितना फोर, तो ये अंडर रूट एट यानी कि two root two is to one आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला आपको दोस्तों दिया हुआ है कि एडियाबैटिक प्रोसेस में आपका प्रेशर जो है वो क्यूब ऑफ द टेम्परेचर के आपके डिपेंडेंट है, तो आपको बताना है सी वी बाई सी वी क्या होगा। तो ये थ्री बाई टू आपका हो जाएगा। आप यहाँ पर दोस्तों कर भी सकते हैं। कैसे मैं करूँगा, तो जो आपका प्रेशर है दोस्तों वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आपका क्यूब है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आपका दोस्तों क्यूब है, और पी वी की पावर गामा आपका दोस्तों कांस्टेंट होता है, पी वी की पावर गामा आपका दोस्तों कांस्टेंट होता है। और मैं वी को क्या लिख सकता हूँ, N R T by P लिख सकता हूँ। N R T by P को हम मैं N R T by V ही लिख सक लिख लेता हूँ। तो N R T by V ही मैं दोस्तों इसको लिख लेता हूँ। तो N R T by V ये मैं इसको लिख लूँगा, और ये वी की पावर दोस्तों आपका गामा हो जाएगा, तो वी की पावर गामा माइनस वन की power gamma minus one into यहाँ पे आपका एक टी आ जाएगा, तो ये प्रोपोर्शनल टू टी क्यूब है। तो यहाँ से वी आप देखें तो वी जो है दोस्तों आपका कित किसकी प्रोपोर्शनल है, टी की पावर टू की आपका प्रोपोर्शनल आ रहा है। यानी कि आप देखें तो जो पाव जो आपका प्रेशर है वो दोस्तों आपका प्रोपोर्शनल है किसके, टी की पावर थ्री के, और दोस्तों वी जो है दोस्तों आपका प्रोपोर्शनल है टी की पावर माइनस टू के, क्योंकि वहाँ पर आपका माइनस टू था। तो यहाँ पर आपका ये जो टी जो है वो पूरे वे पे प्रोपोर्शनल आ रहा है, और उसके ऊपर आपकी पावर कितनी आ रही है, उसके ऊपर दोस्तों आपकी पावर आपकी इतनी आ रही है टू माइनस थ्री गामा उसके ऊपर पूरी पावर आ रही थी, क्योंकि वहाँ पर वो क्यूब था, तो टू माइनस थ्री गामा उसके वो ऊपर पावर आ, आ रही थी। तो, और ये आपका जीरो होना चाहिए, क्योंकि हम दोस्तों एडियाबैटिक की बात कर रहे हैं। तो टू माइनस थ्री गामा अगर आपका जीरो है तो थ्री गामा आपका टू है, नहीं वो थ्री माइनस टू गामा था, वो हमने वहाँ पे पॉजिटिव में बात कर रहा था। तो गामा जो है आपका दोस्तों थ्री बाई टू आपका आना चाहिए। बाकी आप इसको खुद भी करके देख सकते हैं। इसके बाद अगला दोस्तों आपको दिया हुआ है एन आपकी नंबर डेंसिटी है, और यहाँ पर आपको बताना है कि जो आपका मीन फ्री पाथ होता है क्या होता है, one upon under root N pi D square आपका होता है। इसके बाद इसके बाद अगला आप देखें तो इसमें दोस्तों आपको बताना है हीट जो आपके पूरे सिस्टम का आपने दिया है। तो आपका क्यू होता है work done plus delta U. Cyclic process में आपका दोस्तों जो internal energy का चेंज होता है जीरो होता है, क्योंकि किसी भी पॉइंट से मैं किसी भी पॉइंट पर लौट आऊँ तो आपका जो चेंज इन टेम्परेचर होगा जीरो होगा, क्योंकि क्यू आपका दोस्तों वर्क डन के बराबर यहाँ पर आ जाता है। तो वर्क डन आपको निकालना है, तो वर्क डन आप कैसे निकालते हैं, पूरी साइकिल का एरिया आप निकाल लेंगे। तो पाई आर रे, रेडियस इसका क्या हो जाएगा, ये आपका बीच में है, सेंटर है, तो ये दोस्तों ये सिक्सटी और थ्री फोर्टी के बीच की आपका दूरी टू एट्टी होगी, और टू एट्टी को बीच से ये काटेगा वन सेवेंटी दोस्तों आपका इसका रेडियस, वन फोर्टी आपको दोस्तों रेडियस हो जाएगा। तो पाई इंटू वन फोर्टी का स्क्वायर, तो यहाँ से आप दोस्तों इसको कैलकुलेट कर लेंगे। और ये बात ध्यान रखिएगा कि यहाँ ये किलो पास्कल में है और ये आपका सीसी में है, तो आपको दोनों का मल्टीप्लाई करना होगा, सीसी क्यूबिक सेंटीमीटर यानी कि टेन की पावर माइनस सिक्स। तो ये दोस्तों आपका आ जाएगा सिक्सटी फाइव पॉइंट टू कुछ समथिंग आपका ये आ जाएगा। इसके बाद अगला दोस्तों दिया हुआ है कि फ्रीक्वेंसी अगर जेड पे आपका 27 डिग्री सेल्सियस है तो 127 डिग्री सेल्सियस पे दोस्तों आपका ये क्या होगा। तो जेड आपका दोस्तों proportional to under root T होता है। तो ये आपका, आप इसको यहाँ से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं कि ये आपका 300 डिग्री, ये आपका 300 केल्विन हो जाएगा, ये आपका 200 केल्विन हो जाएगा, तो टू बाई रूट थ्री आपका ये आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला आपको दोस्तों दिया हुआ है कि फ्रीडम आपको बताना है कि तो ट्रांसलेशनल और इसके लिए तो सबसे पहले तो ये दोस्तों आपकी डाई एटॉमिक, ये ये आपकी पॉली एटॉमिक गैस है सी एच फोर, तो इसका दोस्तों सिक्स आना चाहिए टोटल मिला के, तो सिक्स आपका किसी में नहीं आ रहा है, तो ऐसे भी आप कर सकते हैं। वन आप, आपको ध्यान भी रखना चाहिए, तीन ट्रांजिशनल और तीन रोटेशनल आपकी degree of freedom होती है। इसके बाद ये तो आपका सेम ही आ गया। इसके बाद अगला दोस्तों आपको दिया हुआ है कि ये आपको प्रेशर दिया हुआ है और आपको बताने कि रो का क्या होगा। तो रो आपका होता है P M by R T, जो आपकी डेंसिटी होती है वो आपकी P M by R T होती है। तो यहाँ पर देखें तो रो जो है आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आपका प्रेशर होती है। तो जिसका मैं दोस्तों आपका प्रेशर बढ़ा उसमें आपकी रो भी बढ़ी, तो यहाँ पर आपका प्रेशर बढ़ा है तो रो वन आपका रो टू से बड़ा हो जाएगा। इसके बाद अगला आपको दोस्तों दिया हुआ है कि एट और टेन ओम आपके दो, दोस्तों दिया हुए हैं आइस पे और स्टीम पॉइंट पे, तो आपको बताना है कि हॉट वायर में रखने पर आपका क्या हो जाता है। तो ये आर जो है रेजिस्टेंस आपका one plus alpha delta T आपका होता है। तो अल्फ़ा अब आपका होता क्या है, ये होता है R minus R naught, R max minus R naught upon, आप देखें तो यहाँ पे डेल्टा टी इंटू हंड्रेड आपका आ हो जाता है। तो ten minus two, two one डेल्टा टी, तो ये आपका फोर हंड्रेड आपका हो जाता है, तो ये वन अपॉइंट टू हंड्रेड आपका हो जाता है। उसके बाद आप निकाल सकते हैं इसको R is equal to R naught one plus alpha delta T, one plus alpha delta T. तो आपको न, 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 दोस्तों इसको दोस्तों दिया हुआ है हॉट बाथ में है, तो अब ये रेजिस्टेंस आपका किसमें है, एट में है, तो आपका ये एट आपका इनिशियल है, वन प्लस अल्फ़ा आपका कितना है, वन अपॉइंट टू हंड्रेड आया है ना, वन अपॉइंट टू हंड्रेड नहीं वन अपॉइंट फोर हंड्रेड वो आपका आया था इंटू फोर हंड्रेड, तो यह दोस्तों आपका वन प्लस टू का सिक्सटीन ओम आपका आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला दोस्तों आपको दिया हुआ है कि सेल्सियस स्केल में आपका टेम्परेचर बढ़ता है फोर्टी डिग्री सेल्सियस से, तो इंक्रीज इन टेम्परेचर आपका क्या होगा। तो फिर दोस्तों आप जानते हैं कि जो आपका सेल्सियस स्केल होता है वो होता है nine by five F plus thirty two. तो यहाँ से मैं इसको डिफ्रेंशिएट कर दूँ तो D C by D T आपका क्या हो जाएगा, थर्टी टू का तो जीरो हो जाएगा, तो ये nine by five delta F या फिर D F by D T आपका हो जाएगा। तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं कि जो delta F by delta T होता है वो आपका क्या होता है, वो आपका होता है, तो आप देखें तो ये फ़ारेनहाइट आपका होता है नाइन बाई फाइव, तो वो माफ़ कीजिएगा nine by five C plus thirty two आपका होता है फ़ारेनहाइट। तो यहाँ से मैं डिफ्रेंशिएट करूँगा तो D F by D T आपका आ जाएगा nine by five delta C by delta T. अगर दोस्तों आपका दोस्तों आप देखें तो अगर सेल्सियस में चेंज आपका फोर्टी है तो डेल्टा सी मैं फोर्टी रखूँगा, तो ये दोस्तों आपका कितना हो जाएगा एट, तो ये सेवेंटी टू डिग्री फ़ारेनहाइट का आपका चेंज आ जाएगा। इसके बाद अगला आपको दोस्तों दिया हुआ है, तो ये दोस्तों आपको कमेंट करके बताना है। तो ये हमने अभी क्वेश्चन फिर से भी किया था, तो यहाँ से आप देख भी सकते हैं Q gamma plus two upon, तो गामा को आप एफ की टर्म्स में भी यहाँ से लिख सकते हैं, तो ये दोस्तों आपको कमेंट करना है। इसके बाद अगला दोस्तों आपको दिया हुआ है तो रूट मीन स्क्वायर मैंने आपको बताया ही है under root three T by M, तो ये भी दोस्तों आपको कमेंट करके बताना है। तो हम कुछ नए वाले कर लेते हैं। Six moles of diatomic gas के साथ आपने two moles of monoatomic gas के साथ मिक्स किया है, तो आपका पूरे का दोस्तों क्या हो जाएगा, तो आपको ध्यान रखना है कि सी वी अगर दोस्तों एवरेज आपको लेनी पड़े तो आपको लेना है N one C V one plus N two C V two upon N one plus N two, आपको एवरेज दोस्तों ले लेना है। तो सबसे पहले हम मोनो एटॉमिक की बात करते हैं, तो दो मोल है और आपकी मोनो एटॉमिक के लिए क्या होता है three F by two R होता है, तो थ्री बाई टू आर, और एन टू आपका कितना सिक्स मोल है डाई एटॉमिक का, तो सिक्स इंटू डाई एटॉमिक के लिए फाइव बाई टू आर, तो थ्री, तो fifteen plus three R eighteen R दोस्तों आपका ये आ जा रहा है। Upon N one plus N two कितना है सिक्स प्लस टू एट है, तो यहाँ से आप देखें तो नाइन बाई फोर आर, ये दोस्तों आपका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला आपको दोस्तों दिया हुआ है, तो ये दोस्तों आपको कमेंट करके बताना है। पीवी की पावर थ्री बाई टू अब हमारा कांस्टेंट था, हम इससे पहले पीवी की पावर थ्री के लिए निकाल चुके हैं, तो ये दोस्तों आपको कमेंट करके बताना है। इसके बाद अगला दोस्तों आपको दिया हुआ है तो under root gamma R T by M होता है आपका we of sound, तो ये दोस्तों आपका लगभग आपका कितना आ जाता है three hundred fifty metre per second आपका आंसर आ जाता है, क्योंकि आपको गामा तो पता ही है दिया हुआ है। इसके बाद अगला दोस्तों दिया हुआ है कि टोटल internal energy आपको निकालना है, तो क्या करेंगे N one C V one delta T plus N two C V two delta T कर देंगे तो ये दोस्तों आपका आ जाएगा आर्गन का दिया हुआ है, ऑक्सीजन का दिया हुआ है, तो दोनों आप कर सकते हैं। इसके बाद अगला दोस्तों आपको दिया हुआ है तो यहाँ से P V equal to N R T होता है आइसोबारिक के लिए। तो आइसोबारिक के लिए दोस्तों आपका प्रोसेस है, तो अगर मैं दोस्तों वी बाई टू करूँ तो ये एन आर बाई पी आ रहा है, यानी कि जो आपका स्लोप है वो आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू प्रेशर है, यानी कि जिसका आपका स्लोप ज़्यादा होगा उसका प्रेशर कम होगा, तो इसका आपका स्लोप ज़्यादा है तो इसका प्रेशर कम है, तो पी वन आपका पी टू से ज़्यादा हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगला आपको दिया हुआ है ये parameter that remain same for the all gases at given temperature, तो kinetic and energy of molecules जो है आपकी कांस्टेंट होती है, क्योंकि three by two K B T आपकी होती है, F by two K B T आपकी होती है, तो यहाँ ये सिर्फ आपके टेम्परेचर पर डिपेंड करती है। इसके बाद अगला आपको दोस्तों दिया हुआ है कि आपने उसको हीट दिया, तो ये आपका यही वाला आपका कैरेक्टरिस्टिक ग्राफ बनता है, पहले टेम्परेचर बढ़ेगा फिर थोड़ा उसको यूटिलाइज करेंगे फिर आपका बढ़ेगा। इसके बाद अगला दोस्तों आपको दिया हुआ है तो दो मोल ऑफ डायमेटम ये गैस के साथ आपने दोस्तों मिक्स किया, तो आप गामा के साथ डायरेक्ट एवरेज वाला नहीं कर सकते, एफ के साथ कर सकते हैं। तो एफ आप कर सकते हैं N F one plus N two F two upon N one plus N two. तो यहाँ पे मैंने इसको किया भी है, N one F one plus N two F two upon N one plus N two मैंने कर दिया। और गामा होता है आपका क्या है, गामा आपका दोस्तों एफ के साथ उसका रिलेशन होता है one plus two by F, तो gamma mixture one plus two by F mixture, तो ये वन पॉइंट फाइव टू आपका आंसर आ जाएगा। इसके बाद अगला दोस्तों आपको ये दिया हुआ है, तो ये दोस्तों आपको करेक्ट स्टेटमेंट इसके बारे में कमेंट करना है। यहाँ पर आप इसको देख भी सकते हैं। प्रोसेस ए के लिए दोस्तों आपका देखें, प्रोसेस ए के लिए आपको वो टेन इनवर्स है, तो log P equal to gamma log V आपका आ जाएगा, पी वी की पावर माइनस गामा कांस्टेंट, यानी कि सी ए आपकी C V plus R upon one minus one plus gamma आ जाएगी। सिर्फ आपको मैथमेटिक्स लगाना है। और बी के लिए आपका पी वी की पावर माइनस वन आपका कांस्टेंट हो जाएगा, तो वन टू थ्री, तो C P C V C A C V का आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला दोस्तों आपको दिया हुआ है, तो ये भी आपको कमेंट करना है। आरएमएस वैल्यू का तो फॉर्मूला तो पता ही है, और आपको बताना है तो, तो टेम्परेचर ऑफ गैस आपको बताना है, तो काइनेटिक एनर्जी आपकी क्या होती है, आप यहाँ पर देख भी लें। P V equal to N R T आपका होता है, तो P V equal to N by N ने जो आपका नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है वो वाला हो जाएगा, तो N by N A R by N दोस्तों आपका के होता है। तो यहाँ से आपका प्रेस टेम्परेचर जो है फाइव हंड्रेड केल्विन आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगला दोस्तों आपको ये बताना है कि एन की वैल्यू क्या होगी। तो ये क्वेश्चंस मैं दोस्तों आपको कुछ दे रहा हूँ, ये ईजी ईजी क्वेश्चंस है, तो ये दोस्तों आपको करके लाने हैं, मतलब करके आपको कमेंट करना है। और इसके बाद क्यूब के वो आपके प्रोपोर्शनल है तो क्या वैल्यू आती है, तो ये तो हमने अभी किया था, थ्री बाई टू आती है। इसके बाद अगला है दोस्तों टोटल काइनेटिक एनर्जी, ये दोस्तों आपको कैलकुलेट करनी है। तो ये दोस्तों लगभग आपकी सिक्सटी टू थ्री टू आपको ये आ जाती है, तो three by two K T आप कर सकते हैं। अच्छा वन मोल आपको करनी है तो ये F by two R T आपकी हो जाती है, F by two R T तो five by two eight point three one into R T, temperature आपका twenty seven degree Celsius three hundred kelvin, तो one fifty seven Fifty into eight point three one four, तो यानी कि ये दोस्तों मेरा थोड़ा ज़्यादा चले जाएगा, तो इसलिए दोस्तों आपका sixty eight point four five होगा ये दोस्तों, माफ़ कीजिएगा। इसके बाद अगला दोस्तों आपको दिया हुआ है तो स्पेसिफिक हीट आपको कांस्टेंट वॉल्यूम पे आपको दी हुई है, तो डेल्टा यू आपको निकालना है, तो आप एम सी डेल्टा टी करके और उसको इक्वेट करके एम एल के साथ इसको कर सकते हैं, ये भी आपको कमेंट करके बताना है। इसके बाद दोस्तों अगला दोस्तों आपको दिया हुआ है ये कि average kinetic energy of monoatomic molecule at इस पॉइंट ज़ीरो फोर वन फोर, तो ये काइनेटिक एनर्जी आपकी क्या होती है, three by F by two K by T, K T आपकी होती है, एफ मोनोएटॉमिक के लिए थ्री होता है, तो सिक्स हंड्रेड केल्विन सिक्सटीन हंड्रेड आपका आंसर हो जाएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और जेई के PYQs डिस्क्रिप्शन के लिंक से देख सकते हैं। Thanks for watching.